नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है वेंपायरहब.com की ओफिसील यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग दोस्तों कैसे हो आज हम बात करने वाले हैं चार वेकेंसिस की तीन के बारे में सौट में और एक के बारे में कम्टेट डीटेल्स दोंगा तो चलिए देख लें दोस्तों उसे पहले बता दूँ ये चारो ही गवर्मेंट जॉब हैं साथ ही और इंडिया जॉब है के पद हैं और यहां पर मिनिममम क्वालिफिकेशन है डिप्लोमा तू येर्स का इनफर्मेसी और थर्ड वेकेंसिया ये मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस के डिपार्टमेंट से यहां पर वीरियस एक्जेक्यूटिव के पद हैं जिनके लिए अपलाई कर सकते हैं मिनिममम के डिपार्टमेंट से यहां पर वेरियस वरकर के पद हैं तो चली जान लेते हैं इसके वेकेंसी डिटील साथ ही आपको बता देते हैं कि फॉर्म फिलब कैसे करना है इस वीडियो के अंत में मैं आपको इसका फॉर्म फिलब दिखलाऊंगा तो आप जरूर से पूरा पेस्ट करोंगा कि प्लिज आप वीडियो को लाइक से अंसब्सक्राइब कर दें दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्सें मैंने थे इंपोर्त लिंक्स दे दिया इस वेकेंसी को अपलाइब करने का साथ ही दिया हुए है Telegram group and WhatsApp group का link जिसे के आपको जोईन कर लिना है क्योंकि आपको वहाद पर मिलते है देली जॉबलेक्ट प्रिवीस इस रिख वगैरा तो आप जरूरर से हमारी WhatsApp टेलीट्राम ẽत्व का जोईन कर लें दोस्तो यहांपर रिक्रुटिंग बाड़ी है Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Limited Employment Type मद्धपर्दीश, Government Job, Total Number of Vacances, Various यानि की Specified नहीं है, Job Location है, Ujjayan, मद्धपर्दीश यहाँ पर Total तीन पोश्ट है, Skilled, Semi-Skilled and Unskilled Workers के, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आज का कुछ Question है, भारत में पहली बार Metro Rail किस सहर में चली, आपके Options है, Mumbai, Lucknow, Bangalore या फिर Kolkata, अपने जवाब comment box में जरूर दे चली आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं इसके Qualifications के बारे में दोस्तों, यहाँ पर Skilled Workers के लिए Qualification मागे गई है ITI Pass Semi-Skilled के लिए Qualification मागे गई है ITI Pass, वहीं Unskilled के लिए Qualification मागे गई है 10 वी Pass यहाँ पर Age Limit है 18 से 35 साल और रुपी स्केल मिलता है Skilled Worker के लिए 593 रुपीज पर दे, Semi-Skilled Worker के लिए 506 रुपीज पर दे वहीं Unskilled Worker के लिए 448 रुपीज पर दे, Selection Procedure Based है, सिर्फ इंटर्व्यू पर Direct Recruitment है कोई भी एक्जाम नहीं होना है तो अब जरूर से Apply करें दोस्तों, इस Vacancy को Apply करने के लिए Simply आपको हमारे Website पर चलाना है सारे Detail को पढ़ने के बाद आपको Simply स्क्रीन पे सो कर रहा है, Apply Online के Link पर क्लिक करके Apply कर देना है चुकि यहां पर Starting Date है 30 March और Last Date है 6 April मैं आपको इसका Form Flip दिखलाऊंगा तो चलिए देख लें दोस्तों, आपको Simply क्लिक करना है, स्क्रीन पे सो कर रहा है Link पर और दोस्तों, हमारा Official Notification खुल जाएगा और दोस्तों, यह हमारा Official Notification खुल चुका है, इसे आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं, आपको सारे Details इसमें मिल जाएगी दोस्तों, इसे में आपको इसका Application Form भी मिल जाएगा, जिसे कि आपको अच्छे से Fill Up कर लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका Application Form में आपको इसे अच्छे से Fill Up कर लेना है, और Interview पे पहुंच जाना है दोस्तों, इमीद करता हूँ कि आपको सारी बात इस समझ में आ गई है, वीडियो पसंद है, तो ज़रू से Like, Share and Subscribe कर दे, जैहिंद वने मातरम